Hello and welcome to ABTCLASSES। आज का जो हमारा चैप्टर है वो है Weavers Iron Smelters and Factory Owners, Class-8 History की बुक का सिक्स चैप्टर है। ओके, तो इसमें हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं? इसमें हम लोग ये पढ़ेंगे कि किस तरीके से ब्रिटिशर्स ने इंडिया को कोलैप्स किया। अरे यार, मैंने ये क्या बोल दिया, कोलैप्स किया मतलब कि कोलैप्स किया, कैसे कोलैप्स किया? तो यहाँ पे कोलैप्स करने का क्या मैंने ऐसे क्या बोला हुआ कि मैंने कोलैप्स के बारे में बात किया। देखो, एक समय था जो कि भारत पूरे वर्ल्ड पे कंट्रोल करता था। तो खैर, कंट्रोल करता था, कैसे कंट्रोल करेगा भाई? तो ऐसा नहीं कि हम लोग जाते थे और वहाँ पे वहाँ के राजा को हराते थे, कंट्रोल करते थे, ऐसा नहीं, ठीक है। हमारी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी ना, टेक्सटाइल इतनी फेमस थी, इतनी फेमस थी कि अलग-अलग देशों के राजा महाराजा रानियाँ हमारे भारतीय कपड़ों को पहनना पसंद करते थे। इतनी मस्त वैरायटी कपड़े हमारे यहाँ बनते थे। मलमल, you know muslin बोलते थे उसको इंग्लिश में, मलमल के कपड़े, हिंदी में मलमल बोलते हैं, इंग्लिश में मुस्लिन बोलते हैं। इतनी मस्त कपड़े थे जो कि कहाँ से आते थे, बंगाल वाले रीजन से आते थे। इतने शानदार कपड़े होते थे कि पूछो मत, ठीक है। जो कि इन्होंने क्या कर दिया, कोलैप्स कर दिया, बर्बाद कर डाला हमारे पूरे हैंडलूम। ये कौन सी हमारी इंडस्ट्री थी? हैंडलूम थी। हमारे पास कोई बड़ी बड़ी मशीनें नहीं थी, हमारे पास हैंडलूम, मस्त मस्त कलाकार थे, क्राफ्ट्समैन थे यार, इतनी मस्त मस्त हाथ से बनाते थे वो लोग, इतनी बेहतरीन कपड़े, जो कि यहाँ पे you know दिखाता हूँ मैं, ये यहाँ पे कुछ वैरायटी है कपड़ों के, you can see here, ठीक है। ये सब कपड़े, एक और भी मैं दिखाता हूँ, ये रहा, इसे छीट के कपड़े बोलते हैं। कितनी खूबसूरत लग रही है, क्या लग रही है कि हाथ से बनाया हुआ है। तो ऐसे ऐसे कपड़े बनते थे हमारे हाथों से। ये देखो, मतलब इसे बंदना डिज़ाइन बोलते थे, ठीक है, बंदाना डिज़ाइन। तो ऐसे ऐसे कपड़े बनते थे हमारे यहाँ, वो भी हाथ से। तो ये पूरे वर्ल्ड में फेमस थे। और ये हमारे क्या हो गया इंडस्ट्री, ये बर्बाद हो गई इंडस्ट्री, ठीक है। तो इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे किस तरीके से ब्रिटिशर्स ने ऐसा किया और क्या किया। देखो यहाँ पे ये छोटा सा दिखाया गया पिक्चर में, पिक्चर को, ये पिक्चर ये बताना चाह रहा है कि पहले किसी समय में जो हमारे यहाँ ट्रेड होता था वो कहाँ से होता था। ये ईस्टर्न कोस्ट है, ये क्या है, वेस्टर्न कोस्ट है, ठीक है।
स्टार्टिंग में पता है कि 1498 में फर्स्ट टाइम वास्को डी गामा, जो कि एक पोर्टुगीज था, पुर्तगाली था, पुर्तगाल से आया था, वो भारत में कहाँ पे है, कल कैलिकट मतलब केरला में आया, ठीक है। वो आया यहाँ से, बहुत सारे सामान ले गया यहाँ से, अपने साथ कुछ कॉटन्स के कपड़े भी ले गए। उसे जब ले गए यहाँ से तो उसे काफ़ी अच्छा लगा। मेनली वे लोग व्यापारी के रूप में आए थे, ठीक है, और वे लोग एक बार घूमना भी चाहते भारत में, ठीक है। तो हमारे राजाओं राजाओं ने काफ़ी उनको गिफ्ट दिया, तो गिफ्ट के माध्यम से अलग अलग चीज़ें गिफ्ट दी गई। खैर हम ये पढ़ रहे हैं, देखो यहाँ पे क्या हुआ, पहले ट्रेड यहाँ से होता था वेस्ट कोस्ट से, ठीक है। फिर बाद में क्या हुआ कि ये शिफ्ट हो गया ईस्ट कोस्ट में। अच्छा ऐसा क्या हुआ, मतलब कि पहले तो यहाँ से होता था ईस्ट वेस्टर्न साइड में, लेकिन एटीन सेंचुरी में यहाँ से होने लगा। What was the reason behind it? बस कुछ ज़्यादा नहीं यार, छोटा सा रीज़न है, आप सब लोग जानते भी हो। क्या जानते हो पता है? क्योंकि सोलह सौ में कौन आया, ब्रिटिशर्स आए। आई जब ये जब ये भारत में आ गए तो इन्होंने क्या किया, देखा, क्या देखा कि यार ये जो भारतीय है ना, बहुत ही खुले माइंडेड लोग हैं, ठीक है। लेकिन इनके अंदर क्या है कि जेलस जेलस की भावना है। एक भारतीय राजा दूसरे भारतीय राजा को देखना नहीं चाहता है, तो क्यों ना हम एक ऐसा काम करें, इनको खुद ही में लड़ाए भिड़ाए और खुद कंट्रोल करे। खैर इन्होंने ऐसा किया भी, ठीक है। तो सेवेंटी फिफ्टी सेवन में क्या हुआ कि इनका बंगाल वाले एरिया में कंट्रोल हो गया। बंगाल जो कि बहुत ही वेल्दी एरिया, काफ़ी रिच प्लेस था, ठीक है। मुस्लिम यहीं से निकल के आता था, जो मैंने मलमल की बात की, यहीं से निकल के आती थी ये मलमल, ठीक है। तो इन्होंने इसको कंट्रोल कर लिया सेवेंटी फिफ्टी सेवन में। खैर ये युद्ध एक सही युद्ध नहीं था, इसमें छल कपट बहुत सी चीज़ें यूज की गई थी। सिराजुद्दौला को मार दिया गया इस युद्ध में, जो कि यहाँ का शासक था। लेकिन एक युद्ध और भी होती है, ये प्लासी था, एक होता है सेवेंटी सिक्सटी फोर में, इसे बैटल ऑफ बक्सर बोलते हैं। हाँ, ये काफ़ी निर्णायक युद्ध था, जिसमें सच में ब्रिटिश सुपरमेसी को शो करता है कि ब्रिटिश सच में सुपर सुप्रीम थे, ठीक है। हमारे यहाँ के राजाओं से सुप्रीम थे ही यार, क्योंकि ये लोग खुद ही इनमें कोई एक वो नहीं था, यूनिटी नहीं थी। तो इस इसमें सत्रह सौ चौंसठ में तीन राजाओं को इन्होंने हराया था एक साथ, एक ही युद्ध में, ठीक है, जिसमें कि मुग़ल शासक भी था। यहाँ पर जो दिल्ली में शासन करता था मुग़ल शासक शाह आलम सेकेंड, वो भी इसमें थे महाराज, और वो भी इसमें अच्छे तरीके से अच्छे तरीके से हारे थे, ठीक है। खैर तो इस तरीके से कंट्रोल हो गया इनका वेस्ट कोस्ट पे, सॉरी ईस्ट कोस्ट पे। और वेस्ट यहाँ पे लिखा हुआ है ये बात कि कैसे इस ईस्ट कोस्ट से वेस्ट कोस्ट से ईस्ट कोस्ट में ये कन्वर्ट होता है, ये बात यहाँ पे लिखी हुई है। तो इस तरीके से क्या हुआ कि जो कभी सूरत कोस्ट से शिफ्ट हो गया बंगाल वाले एरिया वाले कोस्ट में, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है इसमें हम मेनली टेक्सटाइल इंडस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे और आयरन स्टील की इंडस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि काफ़ी क्रूशियल रोल प्ले करता था, ठीक है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन मॉडर्न वर्ल्ड में, ठीक है। मॉडर्न वर्ल्ड के इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में कॉटन और, और जो ये आयरन और स्टील था काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता था, ठीक है। जैसे ही जब ग्रो हुआ आयरन और स्टील का, ठीक है, आयरन स्टील का, तो ब्रिटिशर्स को यहाँ पे वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड बोला गया, ठीक है। कब ऐसा हुआ? 1850 तक आते आते। देखो इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हुआ ब्रिटेन में, इसका क्लोज कनेक्शन किससे है? कंकेस्ट से और कोलोनाइजेशन से। बिना कंकेस्ट के और बिना कोलोनाइजेशन के ब्रिटिश ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन संभव ही नहीं था। ऐसा मैंने क्यों बोला? इसलिए बोला, देखो ये सब बातें इसमें बुक में नहीं लिखी हुई है, मैं एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ आखिर इसके पीछे रीज़न क्या था। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ब्रिटिशर्स ब्रिटेन में इतने सोर्सेज ही नहीं थे, इतने रिसोर्स ही नहीं थे, ठीक है, इतने कॉटन ही नहीं थी यार, कपड़े क्या बनाएंगे वो लोग। जब कॉटन ही नहीं, कपड़े ही नहीं बनाओगे तो बेचोगे क्या तुम, प्रॉफिट कहाँ से कमाओगे, है कि नहीं। तो रिसोर्सेज कहाँ जाते थे? भारत में। तो इस तरीके से भारत को उन्होंने अपनी कॉलोनी बनाई, ठीक है, और कंकेस्ट किया तभी कॉलोनी बना पाए, ठीक है। तो बहुत सारे युद्ध इन्होंने किया भारत में, बहुत स्ट्रगल इनको भी करना पड़ा भारत में। ऐसे नहीं ये लोग भारत में इतने लंबे समय तक 300 सालों तक टिके रहे भारत में। तो इसके ये भी इनका एक काफ़ी बोल सकते हैं दृढ़ निश्चय ही था। You have seen chapter 2, English East India Company interest in the trade led to the occupation of territory and how pattern of trade change over the decades. किस तरीके से इनका पैटर्न भी चेंज होता, होता, होता रहता था ट्रेड का। Eighteen century company was buying goods in India and देखो ये कह रहा है पूरा ये पैराग्राफ कि एटीन सेंचुरी तक आ जाता है। ये लोग क्या किए कि मान लो यहाँ पे इंडिया है, ठीक है, और यहाँ पे ब्रिटेन है, ये लोग यहाँ से कॉटन खरीदे और अपने ब्रिटेन में लाकर बेच दिए इसको, मतलब यहाँ से खरीदे और ब्रिटेन में ले गए, ठीक है। और इनके पास इंडस्ट्री थी, बहुत बड़ी बड़ी मशीनें, यहाँ पे कपड़े बनाए और फिर से ये लोग भारत में ला के कपड़े, शर्ट हो गए, पैंट हो गए, ठीक है, जो भी चीज़ें बनती हैं, ठीक है, बना करके लाए और इंडिया में भी इसे बेच दिए, ठीक है। देखो जो भी चीज़ें इंडस्ट्री में होती है कभी सस्ती होती है, ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ क्या थी, हैंडलूम, मतलब हाथ से चरखे से लोग वेविंग करते थे, चरखे छोटे छोटे थे घर में के घर में, ठीक है, और उससे लोग वेविंग करते थे, तो ये काफ़ी थोड़ी महंगी पड़ती थी हैंडलूम वाली इंडस्ट्री जो हाथ से बनती थी। हाँ, लेकिन एक बात याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट था, इसकी डिमांड बहुत थी, ठीक है, और हर लोग इसको नहीं खरीद पाते थे। एक आम जनता हैंडलूम इंडस्ट्री से बने कपड़ों को नहीं खरीद पाती थी, ठीक है, थोड़े से महंगे होने के कारण। लेकिन जो ब्रिटिशर्स के जो कपड़े थे काफ़ी सस्ते थे, और सस्ते होने के कारण क्या था, इनकी जो कपड़े थी इनकी डिमांड होने लगी भारत में, और इस तरीके से हमारी जो हैंडलूम इंडस्ट्री थी वो क्या हो गई, डिक्लाइन हो गई, ठीक है। तो यही लिखा है कि how did this how did this affect Indian craft industry, this is question we will explore in this chapter, ठीक है, यही पढ़ें किस तरीके से इफेक्ट करता है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है कि Indian textile in the modern world, modern world world market, ठीक है। तो क्या लिखा है यहाँ पे, कह रहा है कि सत्रह सौ पचास तक आते वही जो मैंने बातें बोली युद्ध के बारे में और सेवेंटी फिफ्टी सेवन, ठीक है, ब्रिटिश कंकर बंगाल को किया, फिर was the world largest producer cotton textile, जो कि मैंने बता दिया कि उस समय बंगाल जो था काफ़ी एक अच्छा खासा कॉटन टेक्सटाइल का एक प्रोड्यूसर था, ठीक है, both of their fine quality के लिए जाना जाता था, क्राफ्ट्समैनशिप वहाँ पे अच्छी थी, जो कि मैंने चीज़ें बता दी वही लिखा हुआ है यहाँ पे। They were extensively traded in, तो ये लोग ट्रेड करते थे कहाँ, जावा, सुमात्रा और पेनांग में, वेस्ट में और सेंट्रल एशिया में भी हमारा ट्रेड होता था, ओके, ठीक है। European trading company began buying Indian textile in the sale in Europe, तो वही खरीदते थे इंडिया में और बेचते थे, ठीक है, यूरोप में, ठीक है, फिर वहाँ से ला करके यहाँ बनाते, बना करके फाइन क्वालिटी यहाँ बेचते थे, तो इस तरीके से काम चलता था उनका। तो इंडियन यहाँ टेक्सटाइल करते हैं और for sale in India. Memory of this flourishing trade in craftsmanship India weavers preserve in many words still current English language. अब देखो जो यहाँ से कपड़े खरीदे थे उनके अलग अलग नाम ये लोग दे देते थे कि ये ये है, इसका नाम ये है, इसका नाम ये है, ठीक है, अलग अलग वैरायटी के अलग अलग कपड़े को नाम दे देते हैं ये लोग, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ वैरायटी कपड़े के नाम दिए गए हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो थोड़ा सा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पटोला वाज वोवन इन सूरत, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पटोला जो था वो सूरत में वोव किया जाता था और अहमदाबाद और पाटन में। Highly value valued in Indonesia, इसकी वैल्यू इंडोनेशिया में बहुत ज़्यादा थी जो पटोला था, ठीक है। It became part of the local weaving tradition, ठीक है, ये लोकल लोग ही बनाते थे, ठीक है। कहाँ कहाँ, अहमदाबाद, पाटन, सूरत, तो पटोला नाम याद है।
तो मैंने बताया कि हमारे जो मुस्लिम थी काफ़ी बहुत ही इम्पोर्टेंट थी, ठीक है। तो ये भी होता था और इराक में के लोग इसको ख़रीदते भी थे। तो फर्स्ट टाइम इंडिया ने क्या किया, इनकाउंटर करना कर स्टार्ट कर दिया फाइन कॉटन को ही, ठीक है। मुस्लिम जो है a word that acquired white currency, ठीक है। तो वाइट करेंसी के रूप में भी इसको माना जाता था, ठीक है। वर्ड जो कि इसके लिए एक्वायर्ड होता है white currency. When the Portuguese first came to India search of spice, जब पहली बार मैंने बताया कि वास्को डी गामा आया था, पोर्टुगीज था, तो यहाँ से आया स्पाइस के साथ साथ वो बहुत सारे कॉटन के भी कपड़े ले जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो country which took place in Europe, ठीक है, अलॉन्ग विद स्पाइस के साथ, जिससे कि उसने कैलिको बोला, ठीक है। क्या बोला, कैलिको, क्योंकि कलकत्ता कैलिकट में आया था, मतलब केरला में, इसलिए कैलिको बोल दिया इसको, ठीक है। And the subsequently came to general name for context, और भी बहुत सारे नाम हैं, तो बहुत सारे ऐसे नाम दिए गए हैं जो कि फिगर थ्री में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। नीचे मैं दिखाऊंगा अभी। अब यहाँ पे लिखा है कि English East Company sent in Calcutta सत्रह, ठीक है, सत्रह सौ तीस में इन्होंने अपने कुछ लोगों को भेजा कलकत्ता में, रिप्रेजेंटेटिव को, और कहा कि इतनी सारी उनको कपड़े चाहिए, पीसेस ऑफ क्लॉथ चाहिए इतनी सारी, ठीक है। देखो स्टार्टिंग में हमको ब्रिटिश से बहुत फ़ायदा हुआ, क्योंकि स्टार्टिंग में ये लोग सिर्फ हमारे कपड़े ही खरीदते थे, इसलिए पहले तो खूब पैसा हमें मिला, मज़ा आ गया, स्टार्टिंग में बहुत मज़ा आता था खूब, इसलिए हमको भी इन, इनके साथ व्यापार करने में, ट्रेड करने में मज़ा आता था, ठीक है। तो उस समय राजा लोग राजा लोग सोचे कि चलो यार इनसे तो काफ़ी हमारा फ़ायदा ही हो रहा है, इसलिए हम लोग इनसे ट्रेड करते हैं, लेकिन हमें क्या पता था कि बाद में ये लोग ऐसा करेंगे, ठीक है। तो खैर इंडियन थोड़े से अच्छे दिल वाले होते हैं, ठीक है, इस वजह से हमें पता इनकी नीति पता नहीं थी, खैर तो इस वजह से तो इतने सारे लोग कपड़े ले गए तो काफ़ी फ़ायदा भी हुआ, ठीक है। बाद में हमारा लॉस बहुत होता है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में अगर फ़ायदा हो रहा है तो हम ये नहीं सोचते कि हमेशा फ़ायदा ही होगा, ठीक। तो बाद में काफ़ी नुकसान होता है, जो कि हमारी जीडीपी कभी पूरे आसमान में छू रही होती है, पूरे वर्ल्ड में एक रोल होता है, पूरे भारत में, पूरे वर्ल्ड में इंडिया का जी, ठीक है। लेकिन जैसे ही ब्रिटिशर्स का रोल स्टार्ट हुआ, हमारी जीडीपी जो थी डाउन हो गई काफ़ी। तो यहाँ पे 98 वैरायटी इन्होंने मांगे थे कपड़े, कॉटन और सिल्क के, ठीक है। This were known by the common name in the European as piece of goods, ठीक है। और जो ये कपड़े थे ट्वेंटी यार्ड लॉन्ग थे और वन यार्ड वाइड थे, याद रखना है इसको। तो ट्वेंटी इज टू वन का रेशियो था यहाँ पे। ये सब लिस्ट हैं जो कि इन्होंने यहाँ पे डिमांड की हुई है कपड़ों की, ठीक है। कह रहे कि now look at the name of the different variety of cloth in book.
And among bulk of printed cloth and called chintz. कुछ एक कपड़े थे जिसका नाम होता था चिंट, ठीक है, जो क्या होता प्रिंट होता था, वो प्रिंट ऑफ कॉटन होता था, कॉटन क्लॉथ का, जिसे छीट बोलते थे। अब ये कैसा होता था, और उसके बाद एक था कोसैसेस, ठीक है, कोसैस बोलते थे और खासा भी उसे बोलते थे, ठीक है। एक था बंदना। तो इस अलग अलग टाइप के कपड़े थे वैरायटी के। अब ये नाम कहाँ से आया? ये सब नाम इंग्लिश टर्म चिंट से मिला। चीट you know छीट से, छीट को बोलते हैं, छीट को चिंट बोलते थे ये लोग, ठीक है। तो छीट कपड़े जो होते हैं ना, बुंदा बुंदा टाइप के होते हैं या फिर कुछ फ्लावर के डिजाइन होते थे, उस टाइप के कपड़े को छीट ये लोग बोलते थे। तो छीट क्या होता है, दिखाया गया कि small and colourful flowery design होते थे, उसे छीट बोलते थे लोग। Sixteen eighty three start there started craze of printed of Indian cotton textile, ठीक है। तो क्रेज बढ़ गया किसका, इंडियन कॉटन टेक्सटाइल का, इंग्लैंड में एंड यूरोप मेनली में, for their square floral design, ठीक है। तो फ्लोरल मतलब जो फ्लावर वाला डिजाइन कपड़े जो होते थे, काफ़ी डिमांड बढ़ गई यूरोप में, ठीक है। रिलेटिव चीपनेस, ठीक है, थोड़ी सी चीपनेस भी थोड़ी सी कम थी, इसलिए और भी डिमांड बढ़ गई इनकी। Rich people of England including queen भी इसको डिमांड करती, ठीक है। इतने मस्त कपड़े थे हमारे, तो वहाँ की रानियाँ और राजा भी हमारे कपड़े पहनते थे, ठीक है। Similarly the word bandhana how refers to any brightly coloured and printed scarf and neck hat, ठीक है। तो बंदना जो था एक बांधने का काम होता था, ठीक है, उसे बंदना बोला गया, ठीक है, जो कि नेक के लिए यूज होता है स्कार्फ के रूप में, ठीक है, और हेड में, जो कि यहाँ पे एक ये देखो जामदानी वेव अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी की है ये। जामदानी क्या नाम पड़ा, ये एक मुस्लिम है, मुस्लिम फाइन मुस्लिम मतलब मलमल के कपड़े होते थे, और which decorative motifs are woven on the loom, typically grey and white, ठीक है। तो कैसा होता था ये, ग्रे होता था, वाइट होता था, तो याद रखना है ये जामदानी कैसा, इसका कलर क्या था, ग्रे और white. Mixture of cotton and gold, तो देखो इसमें कॉटन और गोल्ड भी का मिक्स होता था, ठीक है, गोल्ड थ्रेड भी इसमें लगाया जाता था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यार, ठीक है। तो जामदानी में cotton gold thread was used as in cloth in this picture, जो दिखाया गया the most important centre of Jamdani कहाँ होता था, ढाका बंगाल। तो मैंने बोला बंगाल इसीलिए इंपॉर्टेंट था यार, ठीक है, और इसीलिए उन्नीस सौ पाँच में इन्होंने बंगाल का डिवाइड भी कर दिया, ठीक है। बहुत बदमाश थे यार ये लोग सच में, ठीक है। एंड लखनऊ में होता था, ठीक है, और यूपी में। तो ये प्लेस थे, तो ये देख सकते हो कितना खूबसूरत है। लेकिन ये क्या हाथ से बनता था, कितना मस्त हाथ से बनाया गया है, जो कि ये देखो ये छीट कपड़े हैं, फ्लावरी डिजाइन, देखो फ्लावर बने हुए हैं सब, सब में फ्लावर ही सब, ठीक है। ये छीट है, ठीक, ये लिखा हुआ है। अब ये printed design on the fine cloth chintz बोलते हैं। अब छीट वाला कहाँ तो मछलीपट्टनम में, आंध्र प्रदेश में और ये सब एरिया में बनते थे छीट के कपड़े, ठीक है, याद रखना है।
तो ये कहाँ होता था ज़्यादा एक्सपोर्ट? ईरान में और यूरोप में, ठीक है। छीट कपड़े याद रखना इस चीज़ को। बंदना मैंने बताया, नेक और स्कार्फ के रूप में इसको यूज़ करते थे, बंदना, बंद, बंदनाओं को, ठीक है। हिंदी टाइपिंग मतलब टाइम के लिए, बांधने के लिए। <clears throat> ये एक उसका एग्जाम्पल। अब कहाँ ये होता था? There were other cloth in the order of the book book that they were noted in their place of origin. Kasim Bazar, Patna और कैलिकट में होता था ये, ठीक है, उड़ीसा में और चारपुर में, ठीक है। तो ये सब एरिया जहाँ ये होता था। The wide speech such words so the how popular Indian textile become different part. तो किस तरीके से हमारे कपड़े पूरे वर्ल्ड में फेमस थे, ये दिखाया गया यहाँ पे। ये जो कि बंदना है, कितना मस्त दिख रहा है ये, ठीक है। ये जो दिख रहा है बीच से ये, ये थ्रेड है, ठीक है, गोल्ड का। ओके, तो अगला ये पॉइंट, अगला पैराग्राफ अगले वीडियो में पढ़ेंगे नेक्स्ट पार्ट में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी शेयर करें, जिससे हम मोटिवेट हो और, और भी इसके पार्ट लाएँ। Thanks for listening. जय हिंद।